हेलो दोस्तों, welcome to the civil services dream channel. दोस्तों, हम UPSC मेंस का सिलेबस आज डिस्कस करते हैं। तो आइए देखें एस्से पेपर में क्या है। पहले पेपर वन में एस्से पेपर होगा और पेपर टू में जनरल स्टडीज़ वन, जिसमें Indian heritage, culture, history, geography of world और सोसाइटी पढ़ना है। दोस्तों, एस्से में आपसे ये एक्सपेक्ट की जाती है कि एस्से आप जो लिखो वो टॉपिक के जो टॉपिक आपको दिया गया है उसके सब्जेक्ट से आप क्लोजली लिखें, आप इधर उधर ना भटकें। और इसमें लिखा गया है कि आपको मार्क्स दिया जाएगा आपके इफेक्टिव और एग्जैक्ट एक्सप्रेशन पे, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे पेपर टू में बताया गया है कि पेपर टू में आपको इंडियन हेरिटेज पढ़ना है, कल्चर पढ़ना है, history, geography of world and society. दोस्तों यहाँ पे यानी कि टोटल चार सब्जेक्ट्स आ जाते हैं इंडियन। एक तो हिस्ट्री आ गया आपका, एक जोग्राफी वर्ल्ड का आ गया, एक सोसाइटी और एक कल्चर मतलब आर्ट एंड कल्चर। तो यहाँ पे सबसे पहले बोला गया है कि इंडियन कल्चर में आपको क्या पढ़ना है, सेलिएंट एस्पेक्ट्स पढ़ना है, आर्ट के फॉर्म्स। दोस्तों आर्ट के फॉर्म्स में तो बहुत सारी चीज़ें आ जाएगी, जैसे कि आप मान लो विजुअल आर्ट्स होते हैं, परफॉर्मिंग आर्ट्स होते हैं, तो ये सारी चीज़ें पढ़नी है आपको। लिटरेचर पढ़ना है, आर्किटेक्चर पढ़ना है, और आपको art forms, literature, architecture ancient time से लेके मॉडर्न टाइम्स तक पढ़ना है, यानी ब्रिटिश एरा तक पढ़ना है, एंशियंट टाइम से लेके वैदिक जो होता है ना हड़प्पन सिविलाइजेशन, वैदिक एरा, तो यहाँ से स्टार्ट करते हुए आपको पढ़ाई करना है और ब्रिटिश तक के जो भी चीज़ें आर्किटेक्चर हुई है, ठीक है। आर्किटेक्चर का मतलब कि जो भी बड़े-बड़े जो बिल्डिंग्स बनते हैं, <clears throat> जो आ, मतलब कि इमारतें बनी हैं और भी एम्पायर्स बने हैं, ये सारी चीज़ें आती हैं। आर्किटेक्चर्स में मंदिर भी आ जाएगा, मॉस्क भी आ जाएगा, ये सारी चीज़ें आ जाएगा। और इसी में दोस्तों जैसे कि विजुअल आर्ट्स होते हैं ना, जो विजुअल मतलब देखना, देखने वाला, पेंटिंग्स वगैरह आ जाते हैं, परफॉर्मिंग आर्ट्स लाइक डांस पढ़ना है आपको, लिटरेचर यानी कि संगम लिटरेचर है ना, संगम लिटरेचर साउथ इंडिया का, मैन्यूस्क्रिप्ट्स, ये सब के बारे में एक, एक क्रोनोलॉजी से आपको पढ़ाई करनी है। उसके बाद है दोस्तों मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री, यानी कि मॉडर्न हिस्ट्री जो middle of the eighteen century से पढ़ना है आपको और कब तक पढ़ना है, प्रेजेंट, उसकी सिग्निफिकेंट इंपॉर्टेंस, इवेंट, जो जो इंपॉर्टेंट इवेंट्स हुई हैं, जैसे कि कोई इंपॉर्टेंट इवेंट मान लो कि 1857 का जो रिवॉल्ट था वो एक हो गया, और या फिर मतलब, अ, को, कुछ भी इवेंट मान लें, या फिर कोई इश्यूज हो गया, जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। लाइक मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री में तो आपको पता है कि इसमें बेसिकली जो है फ्रीडम स्ट्रगल से रिलेटेड है। तो अगर सिग्निफिकेंट इवेंट्स की बात करें तो इवेंट्स में लाइक राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस ले लें, है ना, पर्सनालिटीज़ में गांधी जी को ले लो आप, गांधी जी को ले लो, या फिर एनी बेसेंट को ले लो, सरोजिनी नायडू को लो, ले लो, किसी को भी ले लो। इश्यूज़ में है तो मानो रोलेट एक्ट था, और भी मतलब मैं आपको एग्जांपल से बता रही हूँ कि ये सारी चीज़ें हैं। यहाँ पे बस एक ब्रॉड कॉन्सेप्ट आपको दे दिया गया है, पर्टिकुलर कोई टॉपिक नहीं बताया गया है, मतलब इट्स अनलिमिटेड, आपको जहाँ से पढ़ना है पढ़ो। इन्होंने आपको एक ब्रॉड आइडिया दे दिया है कि आपको कैसे पढ़ना है।
उसके बाद दोस्तों freedom struggle, its various stages, freedom struggle पढ़ना है, उसके स्टेजेस जो स्ट्रगल हुए हैं आज़ादी के लिए वहाँ वो पढ़ना है, उसके इम्पोर्टेंट कॉन्ट्रीब्यूटर्स, कॉन्ट्रीब्यूटर्स पढ़ना है जो हमारे आज़ादी में फ्रीडम के टाइम पे जिनकी इंपॉर्टेंट कॉन्ट्रीब्यूशंस थी। आ, ये दोनों टॉपिक काफ़ी थोड़े थोड़े सिमिलर हैं, ठीक है, from different parts of the country, मतलब अलग अलग स्टेट से, जैसे कि नॉर्थ इंडिया से, आंध्रा से, बिहार से, कुंवर सिंह, यूपी से, एमपी से, मतलब इस तरीके से, गुजरात से पटेल, तो इस तरीके से अलग अलग पार्ट्स ऑफ द कंट्री से, अलग अलग जगह से कैसे लोग जो हैं उनकी कॉन्ट्रीब्यूशंस थी फ्रीडम स्ट्रगल में, किसके अगेंस्ट, जो ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट जो है आज़ादी की लड़ाई लड़ी जा रही थी, उस सेंस में आपको ये बताया जा रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है नेक्स्ट है post independence, consolidation and reorganisation within the country. Post independence मतलब यहाँ तक तो आपने आज़ादी ले ली, ठीक है, फ्रीडम स्ट्रगल में आज़ादी ले ली, यहाँ से हमने इतिहास शुरू किया था मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री, ब्रिटिशर्स एरा को लेके, जब मुगल्स एम्पायर डिक्लाइन कर रहे थे वहाँ से लेके ब्रिटिशर्स एरा जब स्टार्ट हुआ वहाँ से लेके फिर हमने अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ी, वो चीज़ें हैं। फिर अब अंग्रेज जब देश छोड़ के गए तो उसके बाद की कंडीशन हमारे कंट्री में क्या रही, स्टेट्स को किस तरीके से हमने कंसोलिडेट किया, रीऑर्गेनाइज किया, ऑर्गेनाइज तो था ही, फिर उससे उसको रीऑर्गेनाइज करने की कोशिश की, हर स्टेट्स को हमने चौदह स्टेट्स कुछ यूनियन टेरिटरीज बनाया, फिर उसको रीऑर्गेनाइज किया विद इन द कंट्री, मतलब अपने कंट्री के अंदर, ऐसा नहीं है कि कंट्री के बाहर से चीज़ें चल रही थी, ये तीनों इंटरलिंक्ड है। उसके बाद दोस्तों पढ़ना है आपको कि history of the world, world history पढ़ना है, जो कि एटीन सेंचुरी से जो भी इवेंट्स हुए हैं, इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, world wars, world war one two दोनों पढ़ना है, कोल्ड वॉर भी पढ़ना है आपको, रिड्रावल ऑफ नेशनल बाउंड्रीज पढ़ना है, कॉलोनाइजेशन, कॉलोनी जो टेरिटरी जो होता है ना, अंग्रेज ने हर जगह जाके कॉलोनी बनाई थी, कॉलोनी का मतलब होता है कि उनके रिसोर्सेज को यूज़ करना, दूसरे देश में जाके उन पर कब्जा कर लेना, उनके रिसोर्सेज को यूज़ करना अपने फ़ायदे के लिए। डीकोलोनाइज, अब ये चीज़ कैसे ख़त्म हो रही, डीकोलोनाइजेशन कैसे स्टार्ट हुआ, ठीक है, ये सारी चीज़ें। पॉलिटिकल फिलोसफीज़ आपको पढ़ना है, जैसे कि कम्युनिज्म हुआ, कैपिटलिज्म हुआ, कैपिटलिज्म में प्राइवेट सेक्टर्स को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंस दी जाती है। सोशलिज्म हुआ, है ना, कि सब इकट्ठे काम करेंगे, कोई समाज में सब बराबर रहेंगे, ऐसे बहुत ज़्यादा अमीर और गरीब का कोई बहुत ज़्यादा गैप नहीं होगा। तो उनके फॉर्म्स और उनके सोसाइटी पे इफ़ेक्ट क्या पड़े हैं वो, जैसे कि मेंस में बहुत बार सवाल पूछा जाता है कि अभी कम्युनिज्म का क्या रोल है, क्या इफ़ेक्ट है सोसाइटी पे, अभी की सोसाइटी किस तरीके से कम्युनिज्म के रोल में है कि नहीं है, कैपिटलिज्म की तरफ है कि सोशलिज्म की तरफ है, किस आ, है, किस तरफ है हमारी सोसाइटी या फिर किस तरफ जा रही है। तो ये सारी चीज़ें आपको पढ़ना है। सो साइलेंट फीचर्स आपको पढ़ना है इंडियन सोसाइटी का, डाइवर्सिटी ऑफ इंडिया का। कहने का मतलब है कि आपको फीचर्स पढ़ना है, इंडिया की सोसाइटी कैसी है, कैसी इंडियन सोसाइटी लाइक टॉलरेंस है, है ना, डाइवर्सिटी है। डाइवर्सिटी भी एक तरह का जो है वहाँ पे एक फीचर्स ही है, सेलेंट फीचर्स है, लेकिन डाइवर्सिटी ऑफ इंडिया को आपको अलग-अलग तरीके से इसको भी और डिटेल्स में पढ़ना है। और इंडियन सोसाइटी में और क्या है, यहाँ पे रिलीजियस डाइवर्सिटी भी है, यहाँ पे लिंग्विस्टिक डिफरेंस होती है। और इंडियन सोसाइटी में क्या है, यहाँ पे, यहाँ पे जो है ड्रेस पैटर्न, फूड हैबिट्स अलग है, लेकिन सारे लोगों में फंडा जो फंडामेंटल वैल्यूज़ है वो कॉमन है। तो आपको यहाँ पे फीचर्स बताना है इंडियन सोसाइटी के बारे में। उसके बाद है role of women and women's organisation, औरतों के विमेन के रोल के बारे में बताना है, उनके organisations like self help group के बारे में बताना है, एन जी ओज़ के बारे में बताना है, कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ वगैरह इसमें आ जाएंगे। और यहाँ पे पॉपुलेशन एंड एसोसिएटेड इश्यूज़ जो हैं, पॉपुलेशन जो है कि किस तरीके से पॉपुलेशन बढ़ रही है, उनसे रिलेटेड क्या इश्यूज़ हो रहे हैं, है ना, अर्बन प्रॉब्लम, रूरल प्रॉब्लम हो रही है, माइग्रेशन हो रही है, कंजेशन हो रही है, शहर में दिक्कत हो रही है, जॉब नहीं मिल रही है, गरीबी हो रही है। तो ये सारी चीज़ें आपको इकट्ठे नोट्स बना के एक जगह रखना है। पॉवर्टी के बारे में कि डेटा क्या है पॉवर्टी का, पॉवर्टी के बारे में पढ़ना है, डेवलपमेंटल इश्यूज़ के बारे में पढ़ना है, अर्बनाइजेशन के बारे में पढ़ना है और दोस्तों उसके प्रॉब्लम्स और उनके रेमेडीज़ के बारे में पढ़ना है कि उनकी प्रॉब्लम्स क्या है, इश्यूज़ क्या है अर्बनाइजेशन से और उनकी सोल्यूशन क्या होगा। मतलब आपको साथ साथ में सोल्यूशन भी बताना है, क्योंकि एज एन एडमिनिस्ट्रेटर आपको प्रॉब्लम से नहीं बता देना है कि ये दिक्कतें हैं, आपको सोल्यूशन भी साथ में देते चलना है। Effects of globalisation in Indian society, आपको ग्लोबलाइजेशन के बारे में जो है आपको पता है 1991 के बाद एक ग्लोबलाइजेशन का ट्रेंड हुआ। उसके बाद दोस्तों उसका इफेक्ट बताना है इंडियन सोसाइटी में। इंडियन सोसाइटी में मतलब चिल्ड्रन पे, विमेन पे, ओल्ड एज पे, एडल्ट्स पे, डिसेबल पे, हर सेक्शन में आपको बताना है। सोशल एम्पावरमेंट के बारे में बताना है कि सोशल एम्पावरमेंट पे लाइक वल्नरेबल सेक्शंस, विमेन को, इन सब लोगों को किस तरीके से एम्पावर किया गया, वीकर सेक्शन को कैसे एम्पावर किया गया है। कम्युनलिज्म के बारे में बताना है, रीजनलिज्म एंड सेक्युलरिज्म के बारे में बताना है। ये सारे थ्योरीज हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है, तो इसके बारे में आपको एक नोट्स अलग से तैयार करना होगा। तो दोस्तों कम्युनलिज्म का मतलब होता है जो, जो रिलीजियस प्रॉब्लम्स होती है उसको कहते हैं कम्युनलिज्म। रीजनलिज्म का मतलब होता है कि जब आप पर्टिकुलर रीजन्स, एक पर्टिकुलर रीजन के लिए बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा ऑब्सेशन होता है, वो होता है ये। और सेक्युलरिज्म का मतलब होता है कि जब पॉलिटिक, जो हमारी पॉलिटी है यानी कि जो गवर्नमेंट है वो इंटरफेयर नहीं करती है रिलीजियस मैटर में, रिलीजन में, या फिर जब पॉलिटी किसी पॉलिटिकल पार्टी की या फिर किसी पॉलिटिक्स का कोई पर्टिकुलर रिलीजन नहीं होता, उसको कहते हैं सेक्युलरिज्म। वैसे इसका इंडियन कॉन्सेप्ट में काफ़ी ब्रॉड है, मतलब तो वेस्टर्न कॉन्सेप्ट अलग है, इंडियन कॉन्सेप्ट थोड़ा अलग है, पॉजिटिव नेगेटिव दोनों है, तो इसके बारे में भी आपको नोट्स बनाना है। Salient features of the world की फिजिकल ज्योग्राफी के बारे में पढ़ना है, ये वर्ल्ड ज्योग्राफी में आ जाएगा। और दोस्तों ये जो दोनों टॉपिक है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये दोस्तों नेक्स्ट लेक्चर में आपको मैं ये बताऊंगी कि ये जो टॉपिक्स हैं ये आपको कौन से किताब से मिलेंगे, कौन से कोचिंग नोट से मिलेंगे, मटेरियल्स कहाँ अवेलेबल है ऑनलाइन, ये सारी चीज़ें मैं आपको ऑनलाइन बताऊंगी, मतलब नेक्स्ट लेक्चर में बताऊंगी। इसमें आप पहले सिलेबस को समझ लो कि आखिर आपको पढ़ना क्या है। तो distribution of key natural resources आपको बताना है कि जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं, कोल के रिजर्व्स, पेट्रोलियम के रिजर्व्स, ठीक है, तो जो तेल है, वो सारी चीज़ों का जो रिजर्व्स हैं वो डिस्ट्रीब्यूशन जो फैला फैला हुआ है अक्रॉस द वर्ल्ड में, साउथ एशिया में, इंडिया भी साउथ एशिया में आता है, इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, ये सारी चीज़ों में, तो वो मतलब उसके फैक्टर्स क्या हैं, क्यों इस तरीके से फैक्टर्स हैं, मतलब फैक्टर्स जो हैं रिस्पॉन्सिबल हैं location of the primary, secondary, tertiary sector industries in various parts of the world including India का भी आपको पढ़ना है, वर्ल्ड का भी पढ़ना है, ठीक है। जैसे कि मतलब कनाडा में, कनाडा में इतनी फिशिंग क्यों होती है, क्योंकि वहाँ पे एडवेक्शन होता है, ठीक है। तो थोड़ा बहुत ये आपको जब आप डिटेल्स में पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा। तो नेचुरल रिसोर्सेज किस तरीके से वर्ल्ड में डिस्ट्रीब्यूट है कि उस सेंस में यहाँ पे है। फिर यहाँ पे कि जोग्राफिकल फेनोमेनन के बारे में पढ़ना है, जैसे कि यहाँ पे अर्थक्वेक हुआ, सुनामी हुआ, वॉल्केनिक एक्टिविटी हुआ, साइक्लोन हुआ, ये सब चीज़ें हुआ, यानी कि जो एक्सट्रीमिटीज़ है उसके बारे में आपको पढ़ना है। जो नेचुरल डिजास्टर है, मतलब डिजास्टर है, डिजास्टर मैनेजमेंट थोड़ा बहुत कह सकते हैं, उसके बारे में पढ़ना है। और दोस्तों इसका इफ़ेक्ट्स मतलब जो चेंजेस होते हैं including water bodies, flora fauna यानी plants animals and the effects of such changes, और इन सब के चेंजेस का इफ़ेक्ट्स के बारे में मतलब इम्पैक्ट के बारे में भी आपको बताना है। तो दोस्तों ये सिलेबस जो था ये जी पेपर टू का वन मतलब जनरल स्टडीज़ वन के ये ब्रीफ सिलेबस थे। ऐसे ही बहुत सारे हैं, टू है, थ्री है, फोर है, उसके बाद ऑप्शनल पेपर का होता है, ठीक है। तो दोस्तों आज के लेक्चर में इतना ही, थैंक यू.